रमश्कार और गुद्मोरिंग, गुद्मोरिंग और स्टुडेंट साय मॉनिका नामा आज हम दियर्ट सेकेंट इयर का पेपर है पेड़ागोजिय और फाइनेशल एकांटिंग और युनिट आपके फर्स के बित्ते लेकांट में पाठे गर्ण में पाठे पुष्टा और टॉपिक है आपका पाठे बस्तु का संगर्ण यानिकि पाठे वस्तु का संगधन करने के लिए पाठे साम अगरी को विवस्तित करके संगधित किया जाता है पाठे वस्तु को इस प्रकार से विवस्तित किया जाता है जिससे पाठे वस्तु को सीखने वाले चात्रों को पाटे वस्तु को सीखने, पाटे वस्तु को जो कोई भी छातर सीखता है या पाटे वस्तु को सीखने वाले चात्रों, चात्रों को सरलता हो, चात्रों को सुगंता हो, चात्रों को आचानी हो, और साथ में यह भी है कि पाटे वस्तु निर्माण की प्रकरिया में पाटे वस् पार्टे वस्तो को प्रभावशलिस्तान प्रदान करने के लिए पार्टे वस्तो के कुछ गुणों होते हैं उन गुणों के बारे में पढ़ेंगे पर्स्त है पार्टे सामगरी के संगठन की प्रदिया पार्टे सामगरी के संगठन की प्रदिया पार्टे सामगरी के संगठन की प्रदिया सम्रग रूप से लचीली होनी चाहिए इस प्रकार से पार्टे सामगरी के ठाचे लिए इस प्रकार से पार्टे सामगरी के राचे में नवीन वेवस्ता के नुसार नवीन वेवस्ता के अमशार परिबर्तन एवं ताल मेल की प्रदिया अपना ही चाहिए इस प्रकार से पार्टे सामगरी के प्रक्रिया संपूर रूप से लचीली होनी चाहिए पार्टे सामगरी के संगठन के प्रक्रिया ने के पार्टे सामगरी के वेवस्तित के जाता है उसके संपूर रूप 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 समझ में आ सके और अध्यापक के द्वारा वो शात्रों को समझा सकें इस प्रिकार से पाठेसा मगरी के ट्धाचे लिए वो नवीन वीवस्ता के अनुछार ओना चाहिए जो चातरों के घूचि के अनुछार और नवीन चाहिखे लिए उस्तार को चानुछार इसात मुझी में प्रिपर चाहिए अच्छे पाटे करम निर्माण में विशिष्ट प्रक्रिया विशिष्ट प्रक्रिया द्वारा चात्रों की आवसक्ताओं और भूचियों जूचियों की द्वारा चात्रों की आवसक्ताओं और भूचियों का भूचियों को ध्यान 보여 रखकर मिशिष्ट प्रक्रिया द्वारा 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 जा सकता है, जासकता है, जिस परक्रम का निर्माण क्या जा रहा है, उटने विशिष्ट्र प्रक्रिया दोरा, कौन सी विशिष्ट्र प्रक्रिया दोरा चातेरों के आवशाक्ता हों? विशिश्फ प्रक्रिया के द्रारा, चात्रों के अश्यवन को, चात्रों के रूचियों को ध्यान में रखकर, उसके क्रिया को, उसके योशनाओंको, उसके कालैकाल को शामिख कई रचे हैं? आच्छे पाठे क्रम निर्मान में नेच्स पर देखेगा वित्ति लेखांकन विशे में धड़ देखेगा धड़ पोईंट धड़ है वित्ति लेखांकन विशे के पाठे क्रम संगठन में वित्ति है वित्ति लेखांकन वित्ति लेखांकन बित्य ले खांकन बिशे के पाथे क्रम संगठन में कक्षा के बीतर सीखने के अनुभाव में संतुलन बनाए रखने का एक क्रम होना जाए संतुलन बनाए रखने का एक क्रम होना चाहिए क्याने का मतलब है कि पाथे बस्तु का संगठन इस प्रकार सी किया जाए कि बित्य ले खांकन बिशे का पाथे क्रम संगठन में कक्षा के बीतर और कक्षा के बाहर कक्षा के बीतर चात्र क्या करते हैं और कक्षा के बाहर चात्र सीखने के अनुभों को किस प्रकार से संतुलन बना करते हैं होना चाहिए ? होनका एक क्रम होना चाहिए कि वह कक्षा के अंदर किस प्रकार से पृठे क्रम के संगठन को पक्षा के अंदर अनुभों को सीखते हैं अनुहों को प्राप्त करते हैं तो उसका एक क्रम होना चाहिए ठीक है नेक्स्ट है फोर्थ फोर्थ है पाठे क्रम में पाठे सामगरी पाठे क्रम में पाठे क्रम में पाठे सामगरी पाठे क्रम में पाठे सामगरी संग्रहीद कर पाटे क्रम में पाटे सामगरी संग्रही कर चात्रों की मनोवेग्यानिक आवशक चाओं चात्रों की मनोवेग्यानिक आखान चाओं लोगन चात्रों की मनोवेग्यानिक आखान चाओं यहां एो तर्क की आवशक चात्रों की आवशक दर्क की की आवशक चात्रों को तरकेकी और सक्साओं को उरख किया जाना चाहिए कि पाते क्रंबें पाते शामगरी में पाते शामगरी संखषाamarचा हो पाते सामगरी में बाद चात्रों की मनो गडेकोन है यानि कि छात्रों के मांची को रिशार दे आकांचांग, लाल साओं, इच्छांग, वो तर्क के आउसकताओं को यानि कि उनके तर्क भी तर्क के आउसकताओं कर पुढ़ाती आ जाना चाहिए, किसको पाठे करको तिप्त पॉंट है बिट्टि लेखांकन वाटी है पाठे वस्तू का संगतन करते समय दूसरे अन्य विश्यों से दूसरे अन्य विश्यों से पाठे वस्तों को ध्यान में रखकर ख्रिया करने चाहिए पाठे क्रम को ध्यान में रखकर ख्रिया पाठे करम को ध्यान में रखकर ख्रिया करने चाहिए दूसे अन्य वीशों के पाठे करुँपो दियान मेंगते हैं, क्या करने चाहिए। कहने का मतलग यह है, कि एक विशे का सम्मन्थ दूसरे विशे से और न क्या है, याने कि अर्थ शास्ते की तता व्यापार प्रददी आदी की पाठे बस्तों को ध्यान में लखकर किरिया करने ही चाहिए ठीक है यह आपके पाठे बस्तों के संगटर्स का फिप्त पॉल्ट कम्प्रेट ने दुश्टा है